Good morning students, 6th class, कल हमने chapter पढ़ा था, दादा की कहानी, दादा की जबानी, 11th chapter, जो पूरा नहीं हुआ था, तो आज हम इसे वापस continue करेंगे, जहां से छोड़ा है, ठीके, देखिए, कल जहां तक पढ़ लिया था उसके आगे से, महंत जी, महंत जी कहते हैं, क्यों, जब लड़का वो लड़का कहता है, कि मैं सच कहता हूँ, काका, मैं सब बुरी आदते छोड़ना चाता हूँ, मगर सोचता हूँ, क्या फाइदा, कौन प्यार करेगा मुझे, किसे जरुरत है मेरी, हना, तो तब यहां तक हमने पढ़ लिया था, तो इसके बाद, अब क्या है, तो महंत ज लिए जीवन पर नहीं छोड़ सकते, छोड़ सकता हूँ, लड़का क्या कहता है, छोड़ सकता हूँ, तो महंत जी कहते है, तो जाओ, जाकर मा से ख्षमा मांगो, और नया जीवन शुरू करो, तो जाने का स्वर आता है, मतलब वो निकल जाता है वहां से, फिर इस्त्री, ह किसका कर उन्हें बैठने के लिए कहते हैं, आगे देखे, इस्त्री, इस्त्री कौन है वो, उसकी मा, उस लड़के की मा, कौन लड़का, रामू, ठीक है, तो वो इस्त्री बैठने की फुरसत नहीं है भीया, सुना है, आज आप जा रहे हैं, यदि आप, तो महंत जी, बोल ही नहीं मिलती, आप तो शहर ही होकर जाएंगे, हमें अस्पताल के सामने उतार देना, उतार ही क्यों दूँगा, हमें तो वहां एक दिन रुकना है, अस्पताल में ही गाड़ी रोक लूँगा, जो जरत होगी मदद करूँगा, यह आपका रामू भी साथ रहेगा, इस्त् जी नहीं दिदी, इसने 15 दिनों से एक बूंद नहीं पी, और आगे भी, हरे राम, देखता क्या है, मा के पेरों में गिर कर शमा मांग, मा, बेटे की रोने का स्वर, मा, मा, मैं बहुत, मेरा बेटा, राजा, मेरा, राम, राम, बेटा, वो इस तरह के से कहती है, फिर महनती जी कहते हैं, जाओ दीदी, चलने की तयारी करो, दूप चड़ने से पहले ही निकल चले, लड़का, काका, शहर में मैं आपके साथ ही रहूँगा, महनती जी, अरे, नहीं रे, मैं तो रमता जोगी हूँ, तेरी जरुत तो तेरी परिवार को है, इस सुन्दर सबल शरीर को म महनती जी कहते हैं, देख, मैं एक वादा करता हूँ, यदि इधर फिर फेरा लगा सका, मतलब इधर वापस आया, तो मुझे मुनी वशिष्ट, तो मुझे मुनी वशिष्ट का पाट दूँगा, तो अपने को इस लायक बना लो, बना तो, तो रमेश और रीमा, फिर कहते ह उसने, उसे अपने को संभालने में कठना इः तो हुई, मगर, उसने अपने को घर द्वार की कामों में ज्योत दिया, मतलब घर के कामों में वह महनत करने लगा, घर के सारे काम करने लगा, खेती की, पढ़ाई भी की, तुम तो जानते ही हो सब, जो सोती हुई ताकत जग जाए, जब सोती हुई ताकत जग जाए, तो फिर कुछ भी कठिन नहीं होता, कहानी खत्म, पाईसा हजम, रमेश बोला, दादा जी, ऐसे लोग होते हैं क्या, तो दादा जी, तुम्हें शंका क्यों हो रही है, यह बिल्कुल सची कहानी है, यह तु दादा जी, यह सच है बेटे, यह सच है, संगत ही तो असली चीज है, जो बुरी भी, जो बुरा भी बनाती है और भला भी, तो रमेश, अच्छा तो आप समझा, आप गाउं छोड़ कर हमारे पास क्यों नहीं आते, आप महंत काका के इंतजार में हैं, आपको मुनी का पाट करना है, तो दोनों हसते हैं, फिर इस्त्री स्वर में बच्चों की अच्छी बाते सिखाने वाले तुमारे दादा जी तो साक्षात वशिष्ट ही हैं, फिर अमेश केता है, अरे मां, तुम तो आज से हम दादा जी को वशिष्ट जी ही कहेंगे, तो सारे सब समवे पामिवाइब ढ Intelligence से और वह कहनी किसकी थी दादा की ही कहानी थी जो कौन थे चुछ एंपरिवार के बिगड़ार की पश्टिति गई उनके परिवार के सदो बिगड़ गई तो वह भी क्या दो गलट संगत्स विजर चला है तो घज़ाने के वज़े से काम नहीं करता था लेकिन जब महंत जी ने उसने समझाया और रावन का पार्ट करने के लिए कहा और तब उन्हें वो जो आदत उनकी जो लगी वी थी शराब की वा आदत छुडवा दी तब जाके उन्हें एसास हुआ कि उन्हें क्या करना है तब फिर उसके बाद से ही क्या है मेनत करन लगे और अपने परिवार को संभालने लगे अपने परिवार के सारे काम काज करने लगे समझ में आगया तो इसी तरह से उन्होंने क्या समझाया है कि संगती असली चीज है संगत का मतलब क्या होता है कि तुम्हारे साथ के जो साथी लोग वो कैसे हैं अच्छे हैं बुरे अच्छे हैं तो आप अच्छे गुण सीखोगे उनसे और बुरे हैं तो आप में बुरे गुण आएंगे आप उनसे क्या सीखोगे बुरे गुण ही सीखोगे ना मतलब अच्छे संगत में तो हमें क्या करना चाहिए अच्छे संगत में ही रहना चाहिए और अच्छे प्रबुक में करने हैं ठीक है ओके चलिए अब इसके बाद मैं आपको आपके कॉशन आंसर की की दी बता रही हूं की सेंड कर रही हूं वो भी आप इनके प्रशन उत्तर वगरा कर लेना यह अक्टिविटीज के हैं कॉशन आंसर ध्यान से देखना ठीक है तो यह भी आपको नौट बुक में करने हैं यह सारे आंसर की है आपकी पूरे चेप्टर की लेवन चेप्टर की आंसर की है यह यह आंसर है यह व्याकरन बोट की कॉश्चन के आंसर है ठीक है यह सब आपको अपने बुक में फिल भी करना है और नौट बुक में भी करना है ओके यह आपका वर्क है यह नौट बुक में करना है अच्छा ठीक ओके आज के लिए बस इतना ही बाई बाई